फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ गर्मियों की खास शरबत Roohafza एक नए ट्विस्ट के साथ। तो आओ देखते हैं कि ये Roohafza गर्मियों में कौन सा नया ट्विस्ट आप लोगों के साथ शेयर कर रहा है। Let's see.
हाय एवरीवन, मैं हूं गीता और गीता के Geeta Singh Recipes चैनल पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूं गोंद के बारे में बहुत सारी ऐसी जानकारी जो कि सबको नहीं पता होता, और गोंद और गोंद कतीरा में क्या फर्क है ये भी इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगी, जिससे आप पहचान सके कि असली गोंद कतीरा क्या है। और दोस्तों, सबसे बड़ी बात ये कि इससे आज मैं एक झटपट सी ड्रिंक भी बनाऊंगी जिसे पीकर हम सब पूरे दिन रह सकते हैं फ्रेश, तरोताजा, और साथ में वेट लॉस भी होगा चुटकियों में। तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए।
तो दोस्तों, जैसा मैंने कहा कि आज गोंद और गोंद कतीरा का सबसे बड़ा फ़र्क मैं आपको बताने वाली हूँ, तो ध्यान से देखिएगा। ये था गोंद और ये है गोंद कतीरा। इन दोनों में आपको फ़र्क नज़र आ रहा होगा, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ इसकी पहचान आप कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए हम लेंगे दो बर्तन। तो सबसे पहले ये जो है गोंद, उसको मैंने डाल दिया एक छोटे बर्तन के अंदर, और दूसरा है गोंद कतीरा। ये जो गोंद है इसका इस्तेमाल तो हम करते हैं सर्दियों में, और ये जो गोंद कतीरा है इसका इस्तेमाल होता है गर्मियों में, जो हमें लू नहीं लगने देता। तो ये दो पीस भी काफ़ी होते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं लूँगी अब पानी। ये नॉर्मल पानी है, इसे डाल दूँगी गोंद वाले के अंदर और दूसरे को भी डाल दूँगी गोंद कतीरा में। गोंद कतीरा जो होता है उसमें डबल से भी डबल पानी डाला जाता है, क्योंकि वो अपने साइज से पाँच गुना ज़्यादा फूल जाता है। और पानी डालने के बाद इन्हें हम ढक कर रख देंगे चार पाँच घंटे के लिए। तो दोस्तों, जैसा मैंने कहा कि इसकी पहचान के लिए ये बहुत ज़रूरी टिप है, तो इसमें आप देखेंगे नेक्स्ट डे के क्या होगा। मैंने रात को भिगो दिया है, अब मैं सुबह आपको दिखाऊंगी इसके अनगिनत तरीके पहचानने के।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने ये भिगो के रख दिया था गोंद और गोंद कतीरा, और कहा था कि आपको इसका सबसे बड़ा फ़र्क बताऊंगी। अब ये दोनों बहुत अच्छे से फूल चुके हैं, आप लोगों को दिख रहा होगा। तो आप बताएं या मैं ही बताऊं कि इसमें कौन सा गोंद है और कौन सा गोंद कतीरा। तो फ्रेंड्स, ये है वो कटोरी जिसमें मैंने गोंद को भिगोया था। जो आपको दिख रहा है ना, इस टाइम बिल्कुल लिक्विड बन चुका है, इसमें कुछ नहीं है, सारा का सारा गोंद मेल्ट हो चुका है। तो ये वो गोंद है जिसके हम लड्डू बनाते हैं सर्दियों में, तो इसलिए ये सारा मेल्ट हो गया। इसे हम साइड रख देते हैं अभी। और अब दिखाती हूँ मैं आपको गोंद कतीरा। ये देखो,
कितने अच्छे से ये जेली फॉर्म में आ चुका है। तो ये है गोंद कतीरा, जिसे हम गर्मियों में कई तरह की रेसिपीज़ में यूज़ करते हैं। और सबसे बड़ी बात, इसका अपना कोई स्वाद नहीं होता। आप इसे चाहें तो नमकीन भी बना सकते हैं और मीठा भी। फ्रेंड्स, ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये पीसीओडी जैसी बीमारी में भी बहुत फ़ायदा करता है। तो मैं बनाती हूँ इसे एक झटपट सी ड्रिंक। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने ले लिया एक गिलास और इस गिलास में डाल दिया मैंने ये ठंडा पानी। और अब हम लेंगे वही Roohafza जो हर घर में गर्मियों में तो मिलता ही है। तो आज हम चीनी या शक्कर या मिश्री का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, मैं डाल रही हूँ इसमें Roohafza. आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम और ज़्यादा Roohafza कर सकते हैं। और ये है Chia seed जिसको मैंने भिगो कर रखा हुआ था। तो पूरे दो तीन चम्मच Chia seed हम डाल देंगे इसमें और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और फ्रेंड्स, अब डालेंगे इसमें हम नींबू। तो ये है आधा नींबू, इसको भी हम अच्छे से निचोड़ देंगे। Chia seed भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं हमारे वेट को कम करने में, क्योंकि ये फाइबर से भरे होते हैं। और ये है गोंद कतीरा जिसको हमने फुला कर रखा हुआ था। अब इस जेली फॉर्म गोंद कतीरे को भी हम डाल देंगे अपने इस ड्रिंक के अंदर और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसे और ज़्यादा ठंडा बनाने के लिए हम इसमें डाल देंगे कुछ आइस क्यूब्स। दोस्तों, ये जो गोंद कतीरा है इसकी पहचान तो मैंने आपको बता ही दी है और इसके फ़ायदे भी जानकर आप हैरान रह जाएंगे। ये हमें गर्मी से तो बचाता ही है, लू लगने से तो बचाता ही है, साथ में ये हमारी पीसीओडी की बीमारी में भी बहुत फ़ायदेमंद करता है। यह हमारी वीकनेस को दूर करता है। अगर आप डेली एक गिलास पी लेते हैं तो आप पूरे दिन तरोताज़ा रहते हैं और आपका वेट भी बहुत जल्दी कम होता है, क्योंकि आपको जब भूख नहीं लगेगी तो वेट तो अपने आप ही कम होगा, पर आपकी एनर्जी भरपूर रहेगी सिर्फ एक गिलास से। तो दोस्तों, हमारा तो ये gond katira special Roohafza drink बन के हो गया तैयार, जो है एक स्पेशल गर्मियों वाला वेट लॉस ड्रिंक भी। तो मैं चलती हूँ, फिर मिलूँगी अगली वीडियो में। पर जाते जाते इतना कहूँगी कि वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और जो आज पहली बार मेरे चैनल पे आ रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और साइड में बने हुए बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिएगा। तो friends, thanks for watching, enjoy Geeta Singh recipes.